हेलो फ्रेंड्स, मेलकम टो मैं चानल बज़ेट ट्रावलर, आजा माहें हैं HRZ के रोग आडर में करने मेलकम हैं यां कर दोड़ने मेट्रीयल के लोग नहीं माहें करेंक। यह सारे वेष्ट मटीरियल से त्यार के हुए है। जादा टूटा हुआ मेरी रजा इंडस्टियल बेस्ट है अब देखिए इन पहारों को कितने खूबसूरत रूप में आप देख सेपते हैं रोग गार्डन है यह रोग गार्डन नहीं है नेकचंद की एक कहानी है नेकचंद जी जिन्हों ने इसका निर्मान 1957 में शुरू करके 1976 में पब्लिक को हैंडवर किया गए में इसके वारें पब्लिक को पता जला है तुझे टोटली इल्लीकल जगा पर बना हुआ अडिक हो गई कि हम इसको तोड़ेंगे बट पब्लिक ओपिनियन नेकचंद के साथ आने के कारण इस गारण को रखा गया और इसके बाद इनको 50 लेवर दी गई और SDE का दरजा दिया गया है उनका फुल टाइम जोग कर दिया गया कि रोगगानन को बनाओ और पूरी दुनिया को दखाईए यह जो रास्ते के दोनों साइड में आप चटाने देख रहे हैं यह वेस्ट मेटीरियल से त्यार की गई है एक तोचर प्रस्चर प्रस्ते का देख बनाओ जोगगानन के साइड में नाज बनाओ प्रस्ती में आप हैं झाल झाल हैं आपको आखी जिसा जर्णा दिखाया काया अभी आपको लिखार दिखारो आखिशो की लांप और अथा भूट शानगा दिक्या याह। है लिखान में है टेक्स है और अजद तलत भी जगता है से वाधि वहां तक कर दोड़ाई है। इस समय हम रोग गार्डन के ओपर एर थेटर में खड़े हैं जहां पर हंडर के आसपास लोग बैठ कर रोग गार्डन की हिस्टी के बारे में जान सकते हैं यहां से जहन्डे का व्यू बहुत ही शान्दार है कि अभी हम कार्डन के जिस से इकल रहे हैं इसमें ऐसा परतीत होता है जो किसी किले के इसमय से बुजर रहे हैं को अगर में अगर में और अगर में आप और अधिवाग गार्टा चाहिए काडन पाडन के इस हिस्साए में बहुत ही ज्यादा रोने करेंती है काफी ज्यादा सुना दिखाई दे रहा है तक है झाल लगा वाने में लड़त कर दो जाल गजा जांड़ेंग वएगाइगा है यदाने झाल अवस्ता इन सब्सक्राइग में जादेंगान झाल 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 तेरा रंगला विच सोने दिया में खा जतो तेनू याद करा जत चरके वल्वे जिन्दीकी में नेकचंग जी को काफी अवाड और एकुलेट मिले हैं उन्बे सबसे पर्मुक्रा है पदन फिली जो कि उनको नेकचंग जी जानी जाल सिंग जी द्वारा दिया गया रो गार्डन एक काफी फेमस देने थी और मैंने इसके वारे में काफी पड़ा भी है तो इसलिए इन बच्चों का जबाने ले आया और यह जो नेकचंग जी जो बड़े आदर्स लगते मुझे और इनों ने यहां इस आरी जो का लागारी है जो बेसिक चीज है तो ने हर आपने देखा जहां पर जो टूटी फूटी जीजों को कैसे लगा हुआ है जी को जे पूछा गया कि उनकी जिन्दगी का सबसे बड़ा आवार कोंसा है तो उनका जवाब था कि जब लोग इस गारण में आते हैं उनकी बनाई हुई कलाकृतियों को देखकर खूश को होते हैं तो जे जिन्दगी का उनका सबसे बड़ा आवार है अब हम आ चुके हैं रोकाड़ की चात्रा के अंतिक बड़ा उपार इस हिस्से में आपको मिलेंगी रंग दुरंगी मूर्तियां जो की नेक्चंची और उनकी टीम द्वारा बनाई गहीं है इनने काच की चुडियों का इस्तेमाल बहुत शांदार तरीके से किया गया है यह मूर्तियां अंतराष्टिये स्तर पर भारत की पेचान बड़ाती हैं अब इसे से में आपको मिलेंगी अलग अलग बनाई हुई कलाप्रितियां जो की टूटे हुए कप लेट सेंट्री के समान के द्वारा बनाई हुई हैं यह देखने में बहुत ही खुशूरत पर्द आप आगे आपको दिखाई देंगे जानवर, अंदर, हाथी, खोड़े, ऐसे बनाई के अलग अलग जानवर खेलते हैं बच्चे आज की इस विजट में हमने सीखा जिन्रगी में कुछवी वेस्ट नहीं होता और नेकचन जी ने काफी सारे वेस्ट मेटियल को इकठा करके एक शांदार गार्डन बनाकर जे साबित कर दिया नेकचन जी तुली रॉक्स रॉक गार्डन तुली रॉक्स